हाय फ्रेंड्स, best business nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के Video में बात करेंगे दोस्तों 1209 कंट्रोलर की। जी हाँ दोस्तों, 1209 कंट्रोलर का कनेक्शन अडप्टर के साथ कैसे किया जाता है, फैन के साथ कैसे किया जाता है, यह सभी जानकारी आपको इस Video में दी जाएगी, इसलिए इस Video को पूरा अंत तक जरूर देखना। जी हाँ दोस्तों, इस टॉपिक पर मैं इसके पहले भी बहुत बार Video में समझाया हूँ, बट फिर भी ज्यादा कमेंट आने के कारण दोस्तों मुझे यह Video फिर से बनाना पड़ रहा है। तो इस Video को पूरा अंत तक जरूर देखना ताकि आपको इसकी पूरे कनेक्शन वायरिंग समझ में आ सके। जैसा कि आप देख रहे हो, ये जेट्रॉन का अडप्टर है दोस्तों। आपको तो पता है हम लोकल कोई चीज यूज नहीं करते। ये जेट्रॉन कंपनी का अडप्टर है। ये एक 3 इंची फैन है दोस्तों, और रोबोटॉक्स का कंट्रोलर ओरिजिनल 1209 और होल्डर। तो चलो मैं आपको इसका कनेक्शन बता दूं। सबसे पहले दोस्तों तो कंट्रोलर ऑन होता है 12 वोल्ट डीसी पे। जी हाँ दोस्तों, ये कंट्रोलर ऑन होगा 12 वोल्ट डीसी पे। आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है 12 वोल्ट प्लस और जीएनडी। 12 वोल्ट डीसी पे ये दोस्तों कंट्रोलर ऑन होगा। तो यहाँ पे हमें अडप्टर से कनेक्शन देना है। आप बैटरी का भी कनेक्शन दे सकते हो, अडप्टर का भी कनेक्शन दे सकते हो। अडप्टर के साथ दोस्तों ये ऐसी पिन आती है, तो इस पिन से सप्लाई अगर लेना है तो ऐसी मार्केट में बहुत सारी कॉर्ड आती है। जैसा कि आप देख रहे हो, ये कॉर्ड मैं इसमें फंसा दूं अडप्टर में, और इसमें से 3 आउटपुट निकले। एक आउटपुट ले लूं मैं डायरेक्ट कंट्रोलर के लिए, दूसरा ले लूं मैं डायरेक्ट फैन के लिए, और तीसरे का भी इस्तेमाल मैं एलईडी वगैरह में कर सकता हूं। तो आप ऐसी कॉर्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर आपके पास अगर कॉर्ड नहीं है तो आप क्या कीजिए, सीधा सीधा ये पॉइंट को काट दीजिए और इसको छील दीजिए। इसके अंदर आप देख सकते हो एक रेड कलर की वायर निकली है और एक ब्लैक कलर की। जी हाँ, रेड और ब्लैक दो कलर की वायर अक्सर निकलती है। और ये जो फैन है इसके भी या कोई फैन के साथ ये आता है, कोई फैन के साथ नहीं आता है। इसको भी मैं काट देता हूँ और इसको भी रेड ब्लैक वाली वायर है, आप देख सकते हो। तो इनक्यूबेटर के अंदर फैन 24 घंटे चलता है करके इसका डायरेक्ट कनेक्शन करना है। जैसा कि आप देख रहे हो, मैं अडप्टर के कनेक्शन के साथ इसको डायरेक्ट जोड़ दे रहा हूं। आप इसकी वायर छोटी बड़ी कर सकते हो। फिलहाल मुझे सिर्फ Video में दिखाना है करके मैं छोटी वायर से ही काम चला रहा हूँ। जी हाँ, ये देखिए आप, मैंने रेड को रेड और ब्लैक को ब्लैक वायर लगा दिया है, प्लस माइनस सही लगा दिया है। अब जैसा कि मैंने आपको बोला, ये जीएनडी ये वाले पॉइंट को मैं खोल लेता हूं और 12 वोल्ट प्लस वाले भी पॉइंट को मैं खोल लेता हूं।
ये देखिए दोनों खुल चुके हैं। तो मैं ये जीएनडी यानी माइनस वाले पॉइंट पे ब्लैक वाली वायर डाल देता हूँ लास्ट में। जी हाँ, ब्लैक वाली वायर लास्ट में, और इसे फिक्स कर देता हूँ। और ये जो 12 वोल्ट प्लस कनेक्शन लिखा हुआ है आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं यानी सेकंड नंबर पे मैं ये रेड वाली वायर लगा देता हूँ। ये देखिए दोनों कनेक्शन हो गए। अब जैसे आप इसे पावर में लगाओगे तो कंट्रोलर भी ऑन होगा और साथ ही फैन भी शुरू होगा। ये तो आपको पता ही है कंट्रोलर का सेंसर है। अब बात करते हैं दोस्तों इसके लाइट के कनेक्शन की। तो जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हो, एक टू पिन टॉप, ये वायर और इस वायर के दूसरे छोर पे ये लगा हुआ होल्डर। तो लाइट का कनेक्शन इस तरह से होता है दोस्तों, जो दो वायर डायरेक्ट प्लग में से निकलकर लाइट को जा रहे हैं उसके बीच में का ये दो वायर में से कोई भी एक वायर बीच में से काट डालिए। जी हाँ, जैसा कि आप देख रहे हो ये हमारे पास थोड़ी एक स्पीकर वायर लगी हुई है, इसलिए मुझे थोड़ा ऐसा काटना पड़ेगा। ये देखिए, ये थोड़ा कंबाइन वाली वायर है, इसलिए मुझे इसे थोड़ा कैंची से छीलना पड़ेगा। ये देखिए एक वायर डायरेक्ट जा रही है और उस दो में से मैंने एक वायर काट दिया है और अभी इसको छील लेता हूँ। ये देखिए, तो अभी ये जो छिले हुए दो सिरे होते हैं दोस्तों, ये हमें डालना है यहाँ पे पॉइंट नंबर के जीरो और पॉइंट नंबर के वन में। जी हाँ, रिले को लग के जो दो पॉइंट है उसमें आपको ये दो वायर डालना है। ये ऐसे डाले तो भी चलेगा, ऐसे डाले तो भी चलेगा, के जीरो का के वन में ऐसा उल्टा टिल्टा हुआ तो भी चलेगा, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। आप इस तरह से W1209 में वायरिंग कनेक्शन कर सकते हो।
अडप्टर से जो आउटपुट आ रहा है रेड ब्लैक, वो हमने डायरेक्ट फैन को कनेक्शन दे दिया है और कंट्रोलर के 12 वोल्ट प्लस और ग्राउंड में दिया हुआ है। उसके साथ जो प्लग में से दो वायर डायरेक्ट आ रही है वो सीधा एक वायर हमारे लाइट को गया हुआ है और दोनों में से एक वायर काट के हमने के जीरो के वन में डाल दी है। अब हम इसे ऑन करेंगे दोस्तों। जी हाँ, ये देखिए बोर्ड, इस बोर्ड में मैं इस अडप्टर को लगा के ऑन कर रहा हूँ। ये देखिए आप, कंट्रोलर भी ऑन हो गया, फैन भी ऑन हो गया और अभी मैं फिलहाल इस लाइट का भी कनेक्शन लगा दूं। ये देखिए मैं इधर लाइट का कनेक्शन लगा रहा हूँ। इस लाइट को थोड़ा साइड में कर देता हूँ। जैसे मैं इस कनेक्शन को ऑन करूंगा आप देख सकते हो लाइट भी लग गया। और ये रोबोटॉक्स का ओरिजिनल कंट्रोलर होने के कारण इसमें सेटिंग वगैरह करने की जरूरत नहीं होती। आप देख सकते हो कंपनी की तरफ से ऑलरेडी इनक्यूबेटर सेटिंग आता है। तो फिलहाल इसका टेम्परेचर मैं टेम्परेचर सेंसर लाइट के पास ले जाकर चेक कर लेता हूँ कंट्रोलर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। आप देख सकते हो 31 हुआ है। ये देखिए दोस्तों, जैसे 37.7 के ऊपर चले गया दोस्तों लाइट बंद होगी। अभी आप देख सकते हो दोस्तों, मैंने सेंसर लाइट के पास पकड़ा था करके जैसे ही टेम्परेचर बढ़ा लाइट ऑफ हो गई और जैसे ही टेम्परेचर कम हुआ लाइट फिर से ऑन हो गई दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, यही सिलसिला चलते रहता है। आप, आप इस तरह से कनेक्शन करके अपने घर पर ही छोटा इनक्यूबेटर बना सकते हो। आपको फैन, कंट्रोलर, होल्डर, लाइट जो भी चीजें लगती है आप डायरेक्टली हमसे भी परचेस कर सकते हो या फिर अमेज़न पर भी हम nb इलेक्ट्रॉनिक्स के नाम से सेल कर रहे हैं दोस्तों, आप वहां से भी खरीद सकते हो। आपको ये हमारी Video कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना। Video पसंद आई हो तो Video को लाइक करके अपने जरूरतमंद दोस्तों में शेयर कीजिएगा। आप सभी का धन्यवाद।